नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बहुत ही प्रसन्न चित्त होंगे। दोस्तों, कुंडली के 12 भाव होते हैं। 12 भाव से हमारे पूरे जीवन वृत्तांत का पता लगता है। आज हम ये बताने की कोशिश करेंगे कि मंगल ग्रह आपके सभी 12 भावों में अलग-अलग बैठकर क्या फल देते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, अगर मंगल आपके लगन में विराजमान है तो क्या फल देंगे। मंगल लगन में बैठकर जातक को क्रूर बना देते हैं, साहसी बना देते हैं और व्यवसाय में हानि का भी कारक दिखता है। और ऐसे व्यक्ति के बारे में यह भी होता है कि मांगलिक दोष होने के कारण ऐसा व्यक्ति अल्पायु होता है, यानी उसकी उम्र भी कई बार किसी घाव, दुर्घटना वगैरह के कारण कम होने का अंदेशा रहता है, क्योंकि मंगल आपके लगन में बैठकर आपको पूर्ण रूप से साहसी बना रहे हैं। द्वितीय भाव को धन का, वाणी का, संपत्ति का भाव बोलते हैं। इस भाव में अगर मंगल विराजमान हो गए तो आपका वाणी में थोड़ा कड़वाहट होगी, यानी दोष हो जाएगा। इसको वाणी का साथ साथ घर का भी बोलते हैं। परिवार में भी कुछ ना कुछ कमियाँ नजर आ रही हैं। द्वितीय भाव में बैठकर अगर मंगल बैठे हैं तो आपकी वाणी कटु वाणी हो जाएगी, धन का भी अभाव होगा, धर्म के प्रति आपकी आस्था तो होगी, लेकिन उसके साथ साथ कानों के और नाक के, नेत्र के रोग हो सकते हैं। ऐसे व्यक्ति का चेहरा भी बहुत अच्छा नहीं होता, धन का अभाव होता है और विद्या का भी अभाव नजर आता है। परंतु इसके विपरीत अगर मंगल यहाँ उच्च के बैठे हैं, मंगल के ऊपर शुभ दृष्टियाँ हैं, तो इस भाव में बहुत अनेकानेक वृद्धि कर देगा। यानी अगर अपनी उच्च राशि में बैठे हैं या मूल राशि में सेकंड भाव में बैठे हैं तो आपको संपत्ति, धन, वाणी हर तरह से बढ़ोतरी देगा। तीसरा भाव छोटा भाई बहन और साहस का भाव होता है। यहाँ पे मंगल बैठकर आपको बहुत पराक्रम दे रहे हैं, साहसी बना रहे हैं। विपरीत परिस्थितियाँ आ जाएँ, जैसी मर्जी आ जाएँ, उनके अंदर आप निडरता से बाहर निकलेंगे। छोटे भाई बहन आपके कारण थोड़ा दुखी महसूस करेंगे और छोटे भाई बहनों का सुख भी नजर नहीं आता। लेकिन वाणी आपकी कटु वाणी होने के कारण आपको थोड़ी सी समाज में दिक्कत आ सकती है। भाई नहीं होने का भी अंदेशा नजर आ रहा है। वैसे आप मंगल इस भाव में बैठकर आपके गुणों में अनेकानेक बढ़ोतरी कर रहा है। चतुर्थ भाव बोलते हैं सुख का, माता का। मंगल अगर यहाँ बैठे हैं तो माँ के लिए अच्छा नहीं होता और ऐसे व्यक्ति को वाहन का सुख भी नहीं मिलता। यानी ऐसे व्यक्ति अगर मंगल बैठ गए तो संतान का भी सुख नहीं मिल पाता।
और बहुत सारे जो सुख होते हैं वो इनको नहीं मिल पाते। वाहन, गाड़ी, मकान, जो भी लग्जरी की चीजें हैं, चौथे भाव में अगर मंगल बैठा है तो इससे आपको वंचित कर देता है। कुंडली का पंचम भाव संतान का, रोमांस का होता है। अगर यहाँ मंगल विराजमान है तो आपकी जो है उग्र बुद्धि होगी, बहुत ही उग्रता होगी आपके अंदर, व्यसनी यानी आपके अंदर बहुत सारे ऐसे व्यसन लगे होंगे या ऐसी कोई आदतें होंगी जो समाज में अच्छी नहीं मानी जाती। उधर के रोगी भी होंगे, संतान का सुख भी यहाँ पे थोड़ा सा नहीं नजर आता, पुत्र का भी योग नहीं नजर आता। इसमें मंगल बैठकर आपको बुद्धिहीन बना रहे हैं और गरीबी की भी चिंता दिखा रहे हैं। छठा भाव ऋण का, रोग का और डर का भाव होता है। अगर यहाँ पे हमारे मंगल विराजमान है तो आपको बलवान बनाएंगे और बहुत ही ज्यादा खर्चीले होंगे। स्वास्थ्य की हानि यहाँ जरूर दिखा रहा है। चालाक हैं आप और क्रूर भी हैं और इस भाव में बैठकर शक्तिशाली भी आपको बना रहा है। और अगर अच्छी दृष्टि है और अच्छी इसके ऊपर बलवान अच्छे ग्रह में बैठा हुआ है और अपने उच्च में बैठा हुआ है तो ऐसे भाव में बैठकर आपको लक्ष्मी का भी ये बहुत अच्छा धन दौलत का आपको स्रोत देगा, विख्यात बनाएगा और शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने की भी इसकी क्षमता होगी। सातवां भाव विवाह का, जीवन साथी, पार्टनरशिप का होता है। मंगल अगर सप्तम में बैठे हैं तो ऐसा व्यक्ति वात का रोगी होगा, शीघ्र उसको क्रोध आ जाएगा, वाणी उसकी बहुत ही कटु होगी, धन का नाश भी नजर आ रहा है। ऐसा व्यक्ति बहुत ही ईर्ष्यालु होता है और अनेकों अनुचित कामों में इसका ध्यान रहता है और इसको समस्त दुखों का जो कारण होता है वो स्त्री के कारण होता है। घर के सुख में कमी होती है। ऐसा व्यक्ति बहुत बार रोग से ग्रस्त रहता है, मुकदमेबाजी भी नजर आती है ऐसे व्यक्ति के साथ। इसके बाद अष्टम भाव आयु, मृत्यु, अपमान का भाव है। अगर यहाँ पे हमारे मंगल विराजमान है तो ऐसे व्यक्ति को वैसे नहीं, यानी उसको बहुत सारी ऐसी आदतें होंगी, शराब पीने की, जुआ खेलने की, कठोर वाणी होगी उसकी, नेत्र का रोगी होगा और धन का भी कमी होने के कारण, धन के कारण वो चिंता युक्त रहेगा, धनहीन रहेगा और लोग ऐसे व्यक्ति की निंदा करते रहेंगे। और एक और चीज आ जाती है अष्टम में, ऐसे में कोई चोट लगने का भी भय रहता है और आयु में भी थोड़ी कमी दिखा रहा है, एक्सीडेंट वगैरह का भी कुछ चांस दिखता है। नवम भाव को हम भाग्य का भाव बोलते हैं। अगर इसमें मंगल बैठे हैं तो आपके पिता के सुख में कमी दिखा रहे हैं, यानी ऐसे व्यक्ति को या तो पिता से दूर रहेगा या पिता नहीं होता। कई बार ऐसा व्यक्ति अभिमानी होता है, क्रोधी होता है, लेकिन इसमें इसकी जो ताकत होती है वो सरकार से इसको कुछ अच्छा प्रतिनिधित्व मिल सकता है, यानी सरकारी अच्छी नौकरी मिल सकती है, यानी राजा का, सरकार का ऐसा व्यक्ति प्रिय होता है, लेकिन पिता का नहीं होता। और ऐसे व्यक्ति के अंदर एक और चीज है कि इसको लाभ कम मिलता है, यानी जो भी फायदे हैं वो कम मिल पाते हैं। कुंडली का दसवां भाव कर्म का भाव बोलते हैं, बहुत ही उत्तम भाव है। अगर मंगल यहाँ बैठे हैं, ऐसे व्यक्ति को बहुत ही ख्याति मिलेगी, गेन मिलेगा, जल्दी से सक्सेस मिलेगी और धनवान व्यक्ति होगा, कुल का दीपक होगा, सुखी होगा, यशस्वी होगा और बहुत सारी गाड़ियों वगैरह का मालिक भी होगा, लेकिन थोड़ा क्रूर होगा, गुस्से वाला होगा और राजा के समान इसका व्यवहार होगा, इसको हर तरह की चीजें मिलेंगी। ग्यारहवां भाव बोलते हैं लाभ का भाव। अगर यहाँ पे मंगल विराजमान है तो आपको धनवान देंगे, लाभ मिलेगा और जीवन में शोक कभी नहीं मिलेगा, यानी शोक रहित रहेंगे, कभी जीवन में ऐसी कोई दुर्घटना वगैरह का कोई भी समाचार नहीं मिल सकता। धनवान होंगे और सुखी होंगे और धैर्यवान भी होंगे। कुंडली का बारहवां भाव बोलते हैं व्यय का भाव, शैया सुख का भाव, विदेश यात्राओं का भाव, मृत्यु का और जेल का भाव भी बोलते हैं। मंगल अगर यहाँ बैठा है तो आपको यहाँ रोग देगा, आपको जेल यात्रा का भी कुछ अंदेशा नजर आ रहा है। मंगल यहाँ बैठकर आपको विदेश यात्रा कराएगा या विदेश के अंदर आपका सेटलमेंट भी करा सकता है। आंखों के रोग भी हो सकते हैं। ऐसा व्यक्ति के बारे में कहा जाता है अगर बारहवें में मंगल बैठा है और नीच का और क्रूर का है तो ऐसे व्यक्ति की पत्नी या पति ज्यादा लंबी पारी नहीं खेलते उनके जीवन में। ऐसा व्यक्ति उग्र होता है, खर्चीला होता है और उसके ऊपर बहुत सारे ऋण हो जाते हैं और क्रूर होने के कारण साथ-साथ चुगलखोर भी होता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को आप पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। जिन लोगों ने, दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे निवेदन, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का एक बटन दबा दीजिए, जिससे रोज मेरे आने वाले वीडियो समय पर नोटिफाई हो।